नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel पर। दोस्तों, जैसा आपको पता है कि हम गुरुजी द्वारा सिद्ध विधियां आपके लिए लेकर आते हैं, प्रचंड विधियां, ऐसी विधियां जो गुरुजी ने तपस्या करके सिद्ध की हैं, ऐसे मंत्र जो गुरुजी ने तपस्या कर कर सिद्ध किए हैं, ऐसे मंत्र हम आपके लिए लेकर आए हैं। और ऐसे ही एक विधि, ऐसी अनोखी विधि आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ कि गुलाब जामुन से करें वशीकरण। जी हाँ, गुरुजी की ये विधि है, ये सिर्फ और सिर्फ गुरुजी की विधि है। उन्होंने तपस्या करके ये विधि प्राप्त की है। तो ये विधि जो है गुलाब जामुन से करें वशीकरण, ये बहुत ही प्रचंड विधि है। अगर इस विधि को आप सही तरीके से करते हैं, सही तरीके से इस विधि को स्टेप बाय स्टेप जैसा बताया जाए बिल्कुल वैसा ही करते हैं, तो आपका वशीकरण सफल होने से कोई नहीं रोक सकता। आपका वशीकरण पूरी तरह सफल होगा अगर आप ये विधि सही प्रकार से करते हैं। और एक और बात का खास तौर पर ध्यान रखिएगा कि आपको जब भी ये विधि आप कर रहे हो, कोई भी ना देखे, मन में कोई बुरी भावना ना हो, किसी के लिए कोई बैर ना हो। जी हाँ, जब आपका मन इतना साफ हो जाए तो इस विधि को कीजिएगा। ये विधि जो है अपना प्रभाव दिखाएगी और जो आपका वशीकरण है वो प्रचंड हो जाएगा, क्योंकि ये गुरुजी द्वारा सिद्ध विधि है। ये ऐसी वैसी कोई विधि नहीं है। गुलाब जामुन से वशीकरण एक सिद्ध और प्रचंड विधि है। तो आइए मैं सबसे पहले आपको बताती हूँ कि इसमें हमें सामग्री क्या-क्या चाहिए। इसमें हमें आवश्यकता होगी दो गुलाब जामुन की, दो गुलाब जामुन और 101 हमें इसमें चावल के दानों की आवश्यकता होगी। दर्शकों, चावल के दाने 101 ही होने चाहिए, इस बात का खास तौर पर ध्यान रखिएगा। 101 चावल के दाने और ये जो है दो गुलाब जामुन, इनकी आवश्यकता आपको होगी। इन दो चीज़ों की आवश्यकता से आप वशीकरण कर सकते हैं, एक प्रचंड वशीकरण। ये प्रचंड वशीकरण करके आप किसी को भी अपने वश में कर सकते हैं, किसी को भी अपना बना सकते हैं। तो आइए बताते हैं आपको करना क्या है। आपको ये गुलाब जामुन लेने हैं और ये चावल के दाने लेने हैं। इस तरह इन दोनों को इकट्ठा करना है और अपने सर के ऊपर से इसको 12 बार घुमाना है। ध्यान रहे 12 बार इस तरह, और साथ में जय माता दी बोलना है। इस तरह आपको 12 बार घुमाना है और उसके बाद इस गुलाब जामुन को आप अपने पास रख लें। शनिवार के दिन ठीक सुबह 7 बजे जाकर आप ये गुलाब जामुन जो है ये काले कुत्ते को खिला दें। जी हाँ, काले कुत्ते को आपको ये गुलाब जामुन खिलाने हैं और ये जो चावल हैं ये आपको जल में प्रवाह कर देने हैं। ध्यान रहे जल साफ होना चाहिए, नाली या गटर के जल में प्रवाह नहीं करने हैं। साफ नदी बहते हुए पानी में आपको ये प्रवाह करने हैं।
जैसे ही जल, ये जो चावल है या बहते हुए पानी में प्रवाह करेंगे, ये गुलाब जामुन ठीक सात बजे आप काले कुत्ते को खिलाएंगे तो आपका जो वशीकरण है वो सिद्ध हो जाएगा, आपका वशीकरण पूरी तरह हो जाएगा। लेकिन एक बात का खास तौर पर ध्यान रखिएगा कि जब भी आप ये वशीकरण करें उस व्यक्ति का पूरा ध्यान आपको होना चाहिए, चाहे वो आपका प्यार है, आपकी प्रेमिका है, आपका प्रेमी है, आपका पति है या आपका दुनिया में सबसे बड़ा शत्रु है। इस हद तक आपको उसका ध्यान करना है कि जब आप आंखें बंद करें, जब आप अपनी आंखों को बंद करें तो आ, उसका चेहरा आपकी आंखों के सामने हो। इस हद तक आप उसका ध्यान करेंगे, इस विधि को सही तरीके से करेंगे तो आपका जो वशीकरण है वो सिद्ध हो जाएगा। कोई और जानकारी आपको चाहिए इस विधि से संबंधित या किसी भी वशीकरण से जुड़ी कोई संबंधित जानकारी आपको चाहिए तो आप स्क्रीन पे दिए गए नंबर पर गुरुजी को फ़ोन कर सकते हैं, गुरुजी से बात कर सकते हैं। गुरुजी से बात कर कर आपकी हर समस्या का समाधान होगा। कोई भी समस्या प्रॉपर्टी की हो, वाद विवाद हो, पारिवारिक कलेश हो या फिर आपका प्यार हो या आपका परिवार और प्यार दोनों आमने सामने आकर खड़े हो गए हो, तो आपको क्या करना है, गुरुजी को फ़ोन करना है। गुरुजी आपकी समस्या का समाधान करेंगे, आपकी परेशानी का हल करेंगे। जैसे ही गुरुजी को आप फ़ोन करेंगे वो आपका जो वशीकरण है वो सिद्ध करेंगे। आप ये विधि करेंगे तो आपका वशीकरण सिद्ध होगा और आप हर तरीके की सभी समस्याओं से मुक्त होकर आपका जो जीवन है ये दुख मुक्त हो जाएगा, आपका जीवन खुशनुमा हो जाएगा, आपकी ज़िंदगी में सिर्फ और सिर्फ खुशियाँ ही होंगी। तो फिलहाल मुझे दीजिए इजाज़त, इस कामना के साथ मैं आपसे विदा लेती हूँ कि आपके जीवन में हमेशा खुशियाँ रहे और कोई परेशानी है तो इस विधि को करने के बाद, गुरु जी से बात करने के बाद आपकी हर परेशानी जो है वो हल हो जाए। जय माता दी दोस्तों।